दोस्तों प्रसाद रेड्डी जी ने जो सवाल किया है मैं स्क्रीनशॉट पे लगा देता हूं, आप पूरा सवाल पढ़ लीजिएगा। लेकिन दोस्तों पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, चाहे कोई नया DRIVER हो चाहे कोई जूना DRIVER हो, Clutch को लेकर हमेशा उनके अंदर कंफ्यूजन बना रहता है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी एक्सपेंसिव पार्ट होता है Clutch. अगर आपका clutch प्लेट ख़राब हो गया तो काफ़ी कीमत देनी पड़ती है, तब जाके Clutch रिपेयर होता है। तो दोस्तों इसके लिए हर एक DRIVER के अंदर एक कन्फ्यूजन रहता है कि Clutch को कैसे अप्लाई किया जाए। तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि सवाल क्या पूछा है प्रसाद रेड्डी जी ने। देखिए सवाल उनका ये है कि मैं जब गियर चेंज करता हूं तो डबल Clutch का इस्तेमाल करता हूं। डबल Clutch क्या होता है दोस्तों, जैसे कि अगर उनको गियर चेंज करना है तो पहले Clutch दबाते हैं, फिर उसके बाद जैसे फर्स्ट गियर पे गाड़ी चल रही है तो गाड़ी को न्यूट्रल कर देते हैं, फिर वापस Clutch को रिलीज कर देते हैं, फिर वो Clutch दबाते हैं, फिर सेकेंड गियर डालते हैं, फिर वापस Clutch को रिलीज करते हैं। तो इस प्रकार से वो Clutch को रिलीज करते हैं और प्रेस करते हैं। कहने का मतलब उनका ये है कि इस तरह से अगर मैं Clutch को अप्लाई करता हूँ सही है या गलत है। लेकिन उन्होंने खुद पे एक्सपेरिमेंट किया है, उनकी गाड़ी एक लाख किलोमीटर से ज़्यादा चल चुकी है, गाड़ी में अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई हुई है और ना ही माइलेज में कोई प्रॉब्लम है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो में कि उनका जो सवाल है वो उन्होंने बताया है और मुझसे पूछा है कि क्या ये सही है या गलत है। तो दोस्तों मैं सवाल का जवाब दूं इससे पहले आपने मेरी वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले तो प्रसाद रेड्डी जी मैं आपसे सॉरी कहना चाहता हूं कि तीन हफ्ता पहले आपने सवाल किया था और इसका जवाब मैं आज दे पा रहा हूं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं काम नहीं कर रहा था, काम मैं कर रहा था। तीन से चार जगह मैं गैरेज में गया जहां की clutch प्लेट का काम होता है, जो मैकेनिक काम करते हैं Clutch का, उनसे मैंने बात की और मैं पूछा कि सिंगल Clutch दबाने में और डबल Clutch दबाने में क्या अंतर है, इससे कोई नुकसान होता है या नहीं होता है, इससे क्या फ़ायदा होता है और क्या नुकसान होता है। तो उन्होंने मुझे जो बताया वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उन्होंने कहा कि जैसे कि इंजन का पावर यहाँ बन रहा है तो इंजन का पावर जो होता है यहाँ फ्लाईव्हील जो कनेक्ट होता है तो फ्लाईव्हील में आता है। जब फ्लाईव्हील में आता है तो इंजन के साथ साथ वो फ्लाईव्हील घूमता रहता है और अपना जो गियर बॉक्स होता है, गियर बॉक्स और फ्लाईव्हील ये जो दोनों होते हैं, दोनों के बीच में होता है अपना clutch प्लेट। जब हम clutch प्लेट को प्रेस करते हैं तो उसमें क्या होता है, ये जो फ्लाईव्हील घूमता रहता है, यहाँ clutch प्लेट चिपका हुआ रहता है, ये एकदम डिस्कनेक्ट हो जाता है, अलग हो जाता है। तो उस समय आपका फ्लाईव्हील मतलब इंजन के साथ जो घूमता है वो अलग हो जाता है और clutch प्लेट के साथ साथ ये जो गियर बॉक्स है अलग हो जाता है। तो दोस्तों उस समय आप गियर को आसानी से चेंज कर सकते हैं और ड्राइविंग कर सकते हैं। डबल क्लच हो चाहे सिंगल क्लच हो, कोई फर्क नहीं गिरता है। लेकिन समझो कि ये फ्लाईव्हील जब आपका घूम रहा है और आपका क्लच प्लेट यहाँ लगा हुआ है, अगर आप half clutch मतलब कि यूज करते हैं तो उस समय प्रॉब्लम होती है, क्योंकि क्लच और फ्लाईव्हील के बीच में दोस्तों एक होता है प्रेशर प्लेट, जो कि स्प्रिंग के जैसा मतलब कि पकड़ता है। जब पूरा क्लच हम छोड़ते हैं तो प्रेशर प्लेट एकदम चिपक जाता है जाकर के। अगर हम half clutch यूज करते हैं तो हल्का सा मतलब कि वो लगा हुआ रहता है फ्लाईव्हील से, तो उस समय आपके गियर में से आवाज़ आती है और आपको ऐसा लगता है कि half clutch मेरा है अभी। तो क्लच कभी भी अगर आप इस्तेमाल करें, अप्लाई करें दोस्तों, तो पूरा क्लच दबाए, half clutch कभी ना दबाए। पूरा क्लच दबाने के बाद क्या होता है, चाहे आप डबल क्लच ले चाहे सिंगल क्लच ले, उसमें कोई फर्क नहीं होता है, आसानी से आप ड्राइविंग कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों, वीडियो को एक लाइक कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हुए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऑल नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबा देना, क्योंकि दोस्तों ड्राइविंग से रिलेटेड आपको इस चैनल पे वीडियो मिलता है और मिलता रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।